हिंदू धर्म में शास्त्रवत पूजा का विधान बहुत ही बड़ा है, जिसके लिए पर्याप्त समय निकालना सभी के लिए कठिन होता है। किंतु फिर भी जीवन में सकारात्मकता के लिए puja path तो आवश्यक है। तो चलिए आपको बताते हैं puja path के तरीके के बारे में। नंबर वन, हमेशा भगवान श्री गणेश की आराधना से पूजा आरंभ करें। श्री गणेश जी को तुलसी दल चढ़ाने से बचें। भगवान गणेश को तुलसी दल चढ़ाने से दोष लगता है। नंबर दो, शिव शंभू को कभी भी केतकी का फूल नहीं चढ़ाना चाहिए। पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान शिव के केतकी को श्राप दिया था, इसके लिए भगवान शिव को यह फूल नहीं चढ़ाना चाहिए, वरना भक्तों के काम बिगड़ सकते हैं। नंबर तीन, भगवान की प्रतिमा को स्नान करवाते वक्त सिर्फ उंगलियों का प्रयोग करें। भगवान को स्नान करवाते समय कभी भी अंगूठे का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से भगवान अप्रसन्न होते हैं और घर में विपत्ति आती है। नंबर फोर, दीपक को कभी भी जमीन पर रखकर प्रज्वलित ना करें। ऐसा करने से धन की बर्बादी होती है और घर में अशुभता आती है। पूजा के वक्त अगरबत्ती का प्रयोग ना करें। ऐसा इसलिए क्योंकि इसे बांस की लकड़ियों के साथ बनाया जाता है और बांस की लकड़ियों का प्रयोग अंतिम संस्कार में किया जाता है, इसलिए इसे अशुभ माना जाता है। नेक्स्ट देख लेते हैं नंबर फाइव, रविवार के दिन तुलसी के पत्ते तोड़ने से बचें। मान्यताओं के अनुसार रविवार के दिन तुलसी के पत्ते तोड़ने से भगवान विष्णु अप्रिय सन्न होते हैं। तो रविवार के दिन ना तो जल चढ़ाएं और ना ही आप तुलसी से हाथ भी लगाना नहीं चाहिए। नंबर फाइव, नंबर सिक्स, भगवान शालिग्राम को कभी चावल अर्पित नहीं करना चाहिए। वास्तुशास्त्र के अनुसार ऐसा करने से दोष लगता है। नेक्स्ट देख लेते हैं नंबर सेवन, पूजा में गंदे कपड़े पहनकर ना बैठें। कभी भी गंदे कपड़े पहनकर पूजा नहीं करना चाहिए। मान्यताओं के अनुसार ऐसा करने से घर में दरिद्रता आती है। नेक्स्ट देख लेते हैं नंबर एट, फ्रेंड्स वीडियो को एक लाइक जरूर से करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में देना बिल्कुल भी ना भूलें। नंबर एट, पूजा के दौरान मन में मन को पवित्र रखें। पूजा भी कभी भी पूजा करते समय मन को दूषित नहीं रखना चाहिए। कहा जाता है कि पूजा के दौरान मन में बुरे ख्याल रखने से पूजा का फल प्राप्त नहीं होता है। नंबर नाइन, पूजा में इस्तेमाल किए गए फूल अगर सूख जाएं तो उन्हें कभी भी फेंकें नहीं। सूखे हुए फूलों को किसी पवित्र नदी में प्रवाहित कर दें। नंबर टेन, दीपक और कलश को एक दूसरे के बिल्कुल पास कभी ना रखें, वरना इससे दुष्प्रभाव झेलने पड़ते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं नंबर इलेवन, किसी भी प्रकार के पूजन में कुल देवता, कुल देवी, घर के वास्तु देवता, ग्राम देवता आदि का ध्यान करना भी आवश्यक है। इन सभी को पूजन भी करना, इन सभी का पूजन भी करना चाहिए। नंबर ट्वेल्व, पूजन में हम जिस आसन पर बैठते हैं उसे पैरों से इधर उधर खिसकाना नहीं चाहिए। आसन को हाथों से ही खिसकाना चाहिए। नंबर थर्टीन, यदि आप प्रतिदिन घी का एक दीपक भी घर में जलाएँगे तो घर के कई वास्तु दोष भी दूर हो जाएँगे। नंबर फोर्टीन, सूर्य, गणेश, दुर्गा, शिव और विष्णु से पंचदेव कहलाते हैं। इनकी पूजा सभी कार्यों में अनिवार्य रूप से की जानी चाहिए। प्रतिदिन पूजा करते समय इन पंचदेव का ध्यान करना चाहिए। इससे लक्ष्मी कृपा और समृद्धि प्राप्त होती है। नंबर फिफ्टीन, तुलसी के पत्तों को ग्यारह दिनों तक बासी नहीं माना जाता है। इसकी पत्तियों पर हर रोज जल छिड़ककर पुनः भगवान को अर्पित किया जा सकता है। नंबर सिक्सटीन देख लेते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो को फुली देखें तभी समझ में आता है क्या है। दीपक हमेशा भगवान की प्रतिमा के ठीक सामने लगाना चाहिए। कभी-कभी भगवान की प्रतिमा के सामने दीपक न लगाकर इधर-उधर लगा दिया जाता है, जबकि यह सही नहीं है। नंबर सेवनटीन, घी के दीपक के लिए सफ़ेद रुई की बत्ती उपयोग किया जाना चाहिए, जबकि तेल के दीपक के लिए लाल धागे की बत्ती श्रेष्ठ बताई गई है। नेक्स्ट देख लेते हैं नंबर एटीन, पूजन में कभी भी खंडित दीपक नहीं जलाना चाहिए। धार्मिक कार्यों में खंडित सामग्री शुभ नहीं मानी जाती है। तो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को ऐसी ही वीडियो देखने के लिए। नेक्स्ट देख लेते हैं नंबर नाइनटीन, शिव जी को बिल्व पत्र अवश्य चढ़ाएँ और किसी भी पूजा में मनोकामना की सफलता के लिए अपनी इच्छा के अनुसार भगवान को दक्षिणा अवश्य चढ़ानी चाहिए, दान करना चाहिए। दक्षिणा अर्पित करते समय अपने दोषों को छोड़ने का संकल्प लेना चाहिए। दोषों को जल्दी से जल्दी छोड़ने पर मनोकामना अवश्य पूर्ण होगी। नंबर ट्वेंटी, भगवान सूर्य की सात, श्री कृष्ण की तीन, विष्णु जी की चार और शिव जी की एक परिक्रमा करनी चाहिए। नंबर ट्वेंटी वन, घर में या मंदिर में जब भी कोई विशेष पूजा करें तो अपने इष्ट देव के साथ ही स्वस्तिक कलश, नवग्रह देवता, पंचलोकपाल, स्वर्णक मातृका, सप्त मातृका का पूजन भी अनिवार्य रूप से किया जाना चाहिए। इन सभी की पूरी जानकारी किसी ब्राह्मण पंडित से प्राप्त की जा सकती है। विशेष पूजन पंडित की मदद से ही करवानी चाहिए ताकि पूजा विधिवत हो सके।
नेक्स्ट देख लेते हैं ट्वेंटी वन, भगवान शिव को हल्दी नहीं चढ़ाना चाहिए और न ही शंख से जल चढ़ाना चाहिए। तो भगवान शिव जी की पूजा करते समय हल्दी नहीं चढ़ानी चाहिए। नंबर ट्वेंटी टू, पूजन स्थल पर पवित्रता का ध्यान रखें। चप्पल पहनकर कोई मंदिर तक नहीं जाना चाहिए। चमड़े का बेल्ट या पर्स अपने पास रखकर पूजा न करें। पूजन स्थल पर कचरा इत्यादि न जमा हो पाए। तो आपने देखा होगा जब भी हम मंदिर वगैरह में जाते हैं तो चमड़े की बेल्ट वगैरह जो भी होती है पंडित पहले ही मना कर देते हैं। नंबर ट्वेंटी थ्री, मंदिर में लगे सूखे हार फूल हटा देने चाहिए। नंबर ट्वेंटी फोर, दीपक और कलश को एक दूसरे के बिल्कुल पास भी ना रखें, वरना इसके दुष्प्रभाव झेलने पड़ते हैं। नंबर ट्वेंटी फाइव, पूजा में कभी भी बासी फूल नहीं चढ़ाना चाहिए, यह अशुभ माना जाता है। तो ये थी कुछ puja path को लेकर के वीडियो। आपको अगर इसमें से एक भी बात सही लगी है या फिर आपको कोई जानकारी है, आप अपना राय अपने कमेंट बॉक्स में देना बिल्कुल भी ना भूलें। और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए वीडियो को एक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye. जय श्री कृष्णा, जय श्री राम।